भाई देखो, आपने पीसी बिल्ड कर लिया, कोई मिनी पीसी ले लिया, गेमिंग कंसोल ले लिया, उसके साथ यूपीएस एक बहुत बड़ा सवाल है जो मुझे कमेंट सेक्शन से बहुत बार पता लगा कि यार यूपीएस भी रिकमेंड कर दो, हमें चाहिए, लाइट भाग जाती है, बंद हो जाता है। तो टेस्टिंग के लिए एक नहीं, एक, दो, तीन, ये चार, पांच यूपीएस हमने मंगा लिए हैं। अलग अलग इनकी टेक्निकलिटीज हैं, कहां कैसे चलेंगे, अलग अलग डिवाइस पर हमने टेस्ट किए हैं, like console plus monitor combination, Mac mini plus monitor combination, PC build के ऊपर ट्राई किया है, कितना कितना बैकअप दे रहे हैं, आपको कैसे यूपीएस चूज करना है अपनी डिवाइस के हिसाब से, वो सब कवर करने वाला हूं। यूपीएस रिव्यू नहीं है, बाइंग गाइड है। बाकी जो वीडियो में दिखा रहा हूं वो तो दिखा ही रहा हूं। अगर तुम पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब मारो, लाइक मारो। सांस चढ़ गई यार है। मैं वीडियो शुरू कर लेता हूं। तो सबसे पहला सवाल आता है यूपीएस, इसको कहते क्या है? अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई। अब भाई आप कोई भी डिवाइस यूज कर रहे हो, वोल्टेज फ्लक्चुएशन होता है या पावर कट होता है, उससे आपके अल्टीमेटली डिवाइस तक कोई इंपैक्ट नहीं आना चाहिए, इसलिए ही यूपीएस लगाया जाता है। अब जब भी आप यूपीएस ऑनलाइन सर्च करोगे ना तो आपको कुछ नंबर दिखाई देगा, जैसे 650 वीए हो गया, उसके बगल में 360 वॉट लिखा है। अब ये कैलकुलेशन कैसे हुई? बेसिकली टोटल वॉटेज जो कंजम्पशन है आपका, उसको डिवाइड बाय 0.6 कर दो तो आपको वीए वैल्यू मिल जाती है, और इसी हिसाब से आपको अपना यूपीएस सेलेक्ट करना होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपका 900 वॉट का पावर कंजम्पशन है, जिसके अंदर आपका एक बड़ा गेमिंग पीसी है, मॉनिटर है, सारी चीजों का पावर कंजम्पशन है, एंड वो 900 वॉट हो गया, तो आपको 900 डिवाइड बाय 0.6 करना है, यानी कि 1500 वोल्ट एम्पियर का यूपीएस आपको सेलेक्ट करना है। अब रियल लाइफ टेस्टिंग में गेम थोड़ी सी डिफरेंट है, क्योंकि अगर आप लिस्टिंग के हिसाब से यूपीएस ले लेते हो तो क्या वो उतना लोड उठा पाता है जितना एक्चुअल आपके पास है, वो टेस्टिंग में हमें पता लगा। और अगर आपके पास कोई गेमिंग पीसी बिल्ड है और उसके अंदर आपने 550 वॉट की पावर सप्लाई लगाई हुई है, जरूरी नहीं है वो पूरा 550 वॉट का लोड उठाए, क्योंकि अंदर जो कंपोनेंट्स हैं उनके पावर ड्रॉ पर डिपेंड करता है कि कितना पावर ड्रॉ आपकी पावर सप्लाई रियल टाइम करेगी। अब तुमने 1100 वॉट की पावर सप्लाई लगा दी किसी आई फाइव थर्टी सिक्सटी वाले पीसी बिल्ड में, तो क्या 1100 वॉट का पावर कंजम्पशन थोड़ी हो गया? इसका भी एक रियल लाइफ टेस्ट है जो भी आपको दिखाता हूं आगे। और अगर आपको पावर कंजम्पशन देखना है तो कुछ एक इस टाइप की डिवाइस आती है जिसके अंदर आप अपना एक्सटेंशन बोर्ड वगैरह प्लग इन कर दो, जिसके अंदर आपकी सारी डिवाइसेस प्लग्ड है, जिसमें मॉनिटर भी हो गया, पीसी भी हो गया, या फिर आपके पास कोई गेमिंग कंसोल है और उसके साथ टीवी या मॉनिटर है, तो आपको टोटल पावर लोड पता लग जाएगा। अब यूपीएस भी बहुत तरीके के आते हैं, जैसे ऑनलाइन, डेल्टा कन्वर्जन, मॉड्यूलर, ऐसे बहुत सारी वैरायटी है। लेकिन हमारे को जो यूज करना है हमारे गैजेट्स के हिसाब से वो लाइन इंटरैक्टिव वाले ही हैं। और लाइन इंटरैक्टिव इसलिए यूज होते हैं क्योंकि इनके अंदर ऑटोमेटिक वोल्टेज रेगुलेशन होता है। वैसे जो घरों में बड़े इन्वर्टर लगे होते हैं ना, उसके अंदर भी हमारे को यूपीएस वाला फायदा मिलता है, जैसे लाइट गई तो वो काफी लोड उठा लेते हैं अपने ऊपर। But compare to line interactive UPS जो हम टेस्ट कर रहे हैं उसके कंपैरिजन में वोल्टेज रेगुलेशन थोड़ी कम होती है। लेकिन पिछले पांच साल से मैं अपने घर में बड़ा इन्वर्टर यूज कर रहा हूं, उस पर मेरे पीसी, गेमिंग कंसोल वगैरह सब चल रहे हैं, मुझे आज तक कोई दिक्कत आई नहीं। बट स्टिल अगर नहीं है तो एक छोटा यूपीएस लगा लेना।
वोल्टेज रेगुलेट करने के लिए। अब जो हमारे पास पांच यूपीएस हैं उस सब की डिटेल्स आपके सामने स्क्रीन पे आ रही होंगी, प्राइसिंग, क्या क्या टेक्निकलिटीज हैं और इनका चार्जिंग टाइम वगैरह, जो भी पीछे कितने सॉकेट वगैरह हैं, वीडियो पॉज कर लो। Pricing starting from 2399 to maximum 7000 तक का हमने यूपीएस यहाँ पे रखा है with different different VA values. अब टेस्टिंग के लिए हमने डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियोज बनाए हैं। जैसे हमने एक तो गेमिंग पीसी बिल्ड रखा है और इसके अंदर ना 550 वॉट की पावर सप्लाई लगी है, आई फाइव थर्टीन सिक्स हंड्रेड के यूज करा है, आरटीएक्स थर्टी सिक्सटी है और बाकी सारी चीजें भी है। और जो मॉनिटर यूज कर रहे हैं उसका पावर कंजम्पशन भी 65 वॉट के आसपास है। लेकिन जब हमने पीसी को फुल लोड पे डाला, मतलब 100% लोड पे प्राइम 95 और फॉर्मार्क चलाया था जिसमें सीपीयू जीपीयू फुल लोड पे चले जाते हैं, तो टोटल पावर कंजम्पशन हमारा 370 वॉट के आसपास तक ही गया। यानी कि जो हमारे कंपोनेंट्स हैं उनका पावर ड्रॉ कितना है, 550 वॉट की पावर सप्लाई तो थोड़ी एक्स्ट्रा डाल दी। अब फॉर एग्जांपल आपने कोई आई फाइव वाला पीसी बिल्ड करा है, उसमें कोई छोटा मोटा ग्राफिक्स कार्ड लगा और पावर सप्लाई 1100 वॉट की लगा दी, तो वो 1100 वॉट कंज्यूम थोड़ी करेगी पूरी। तो इसलिए मैं आपको कह रहा था कि वॉटेज कंजम्पशन आप चेक कर सकते हो इस टाइप की डिवाइस से। टोटल हमारा पावर कंजम्पशन इस सेटअप का 435 वॉट का हुआ। फिर हमने दूसरा सेटअप बनाया Mac mini M four with the same monitor and इसको भी हमने स्ट्रेस टेस्ट में डाला तो टोटल पावर ड्रॉ मॉनिटर और मैक मिनी लगा के 73 वॉट के आसपास गया। एंड तीसरा सेटअप था हमारा PlayStation 5 with the same monitor and इसका टोटल पावर ड्रॉ था हमारा गेमिंग लोड पे 260 टू 280 वॉट के आसपास। अब ये वॉटेज ऊपर नीचे हो सकती है डिपेंडिंग अपॉन योर लोड। हम तो एकदम 100% लोड डाल रहे थे क्योंकि टेस्टिंग करनी थी, वरना कभी आप गेम खेल रहे होते हो तो किसी में सीपीयू ज्यादा यूज होता है, किसी में दोनों, प्रोडक्टिविटी कर रहे हो उसके अंदर भी चीजें ऊपर नीचे हो सकती है, तो आपके यूज केस पर डिपेंड करता है वो। तो सबसे पहले 600 VA UPS की टेस्टिंग हम देखते हैं, जिसके अंदर हमारा एक वी गार्ड वाला है और एपीसी वाला है। अब तुम कहोगे 600 VA के दो सेम यूपीएस क्यों मंगाए, मेरे को देखना था कि ब्रांड टू ब्रांड बैकअप भी वेरी करेगा क्या। और हाँ, इन दोनों के अंदर बैटरी 7 और 7.2 एम्पेयर आवर की है, ज्यादा डिफरेंस नहीं है। अब स्टार्ट कर लेते हैं टेस्टिंग प्रोसेस, जिसके अंदर सबसे पहले 600 VA वाले यूपीएस से शुरू करते हैं। इसके अंदर वी गार्ड वाले यूपीएस में मैक मिनी वाले सेटअप में 19 मिनट्स 50 सेकंड्स का बैकअप हमारे को मिला और वहीं पे एपीसी वाले में 16 मिनट्स 39 सेकंड्स का मिला। तो यहाँ पे Battery Backup वेरी कर सकता है ब्रांड टू ब्रांड, भले ही एम्पेयर आवर सेम हो, बल्कि एपीसी वाले में तो 7.2 एम्पेयर आवर की बैटरी है और वी गार्ड में 7 एम्पेयर आवर की है, स्टिल यहाँ पे बैकअप वी गार्ड वाला ज्यादा दे गया। और वहीं पे प्ले स्टेशन और गेमिंग पीसी बिल्ड वाले सेटअप में दोनों ही यूपीएस ने भैया मना कर दिया ओवरलोड। अब यहाँ पे कंसोल वाले सेटअप में क्वेश्चन अराइज होता है क्योंकि उसका टोटल लोड तो 280 वॉट का था और यहाँ पे 600 VA वाले कोई भी लिस्टिंग देखो उसके बगल में 360 वॉट लिखा होता है, तो लोड तो हमारे पास ज्यादा हुआ ना। तो यहाँ पे आपका जो भी एक्चुअल लोड है उससे ज्यादा वीए का यूपीएस आपको सेलेक्ट करना है। तो इस केस में 1000 VA वाला यूपीएस आप सेलेक्ट करना जिसका लोड 600 वॉट के आसपास होता है, यानी कि आपको एक्स्ट्रा पावर रूम लेके चलना पड़ेगा। और यहीं पे विंडोज पीसी पे तो डेफिनेटली चलने का सेंस ही नहीं बन रहा था बिकॉज उसका लोड तो अप्रोक्सीमेटली 400 450 वॉट के आसपास था, तो वहां तो ओवरलोड हो गए, बंदी हो गए। फिर उसके बाद MICROTEK Legend जो हमारा 650 VA वाला यूपीएस है और ये सस्ता है compare to V Guard and APC, तो ब्रांड वाली चीज भी आ सकती है, जब आप सर्च करो तो देख लेना किसकी ब्रांड वैल्यू कैसी है क्या नहीं है। जितना हम टेस्ट कर रहे हैं हमारे केस में सारे बढ़िया चल रहे हैं, थोड़े रिव्यूज, थोड़ी रेटिंग्स, थोड़ी आफ्टर सेल सर्विस, वो वाली रिसर्च थोड़ी आप खुद ही कर लेना। और यहाँ पे इस यूपीएस की टेस्टिंग में मैक मिनी वाले सेटअप का बैकअप मिला 12 मिनट्स 5 सेकंड्स जबकि इसकी बैटरी भी सेवन एम्पेयर आवर की है, पर यहाँ पे और बैकअप कम है इसका। और पीसी और कंसोल के सेटअप में ऑब्वियसली ये भी ओवरलोड होकर बंद हो गया। फिर आ गया Luminous 1000 वीए वाला यूपीएस, जिसके अंदर हमारे को बढ़िया बैकअप मिला मैक मिनी वाले सेटअप पे 55 मिनट्स 36 सेकंड्स के आसपास। प्ले स्टेशन वाले को ऑब्वियसली ये उठा गया, लेकिन ज्यादा देर नहीं, 4 मिनट्स के आसपास ही चल पाया। और पीसी सेटअप में ये भी नहीं चल पाया। अब आप देखो 1000 वीए वाले यूपीएस जो हमारा 600 वॉट का लोड बोलते हैं कि भाई उठा लेंगे, लेकिन हमारे 430 वॉट के लोड को भी वो उठा नहीं पाया यहाँ पे। तो कोई आपके पास ऐसा पीसी है जिसका लोड 500 वॉट के आसपास है, आपको इससे भी ऊपर का यूपीएस लेना पड़ेगा, 1100 वीए या उससे भी ऊपर। अब जैसे अगला आ गया एपीसी का, जो हमारा 1100 वीए वाला यूपीएस है, इसके अंदर मैक मिनी की टेस्टिंग में Battery Backup कम निकल गया है 42 मिनट्स के आसपास। कंपेयर टू Luminous ये थोड़ा कम चला Battery Backup के मामले में। और ये PS5 वाले कॉम्बिनेशन में थोड़ा बेटर Battery Backup दे गया 9 मिनट्स 2 सेकंड्स के आसपास का। और विंडोज पीसी में डेफिनेटली ये वाला यूपीएस हमारा चला अराउंड 2 मिनट्स 40 सेकंड्स, बट लेकिन उसके बाद ही फिर एकदम से बंद हो गया। तो आपको अगर और ज्यादा Battery Backup चाहिए, तुरंत आपको अपना सिस्टम बंद नहीं करना, तो आपको इससे हायर वीए वैल्यू वाला यूपीएस सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो देखो यहाँ पे Conclusion की बात कर लेते हैं। हमारी टेस्टिंग में जो हमारे को समझ में आया कि अगर आपके पास एक मिनी पीसी का सेटअप है और आपका पावर कंजम्पशन 100 वॉट या उससे नीचे है तो आपको 600 650 वीए रेटिंग वाला यूपीएस लेना चाहिए। उससे ऊपर अगर आप जाओगे तो कम से कम 1000 वीए, एंड अगर 500 वॉट तक के आसपास का पावर कंजम्पशन है तो 1100 वीए में भी आपका काम चल जाएगा, लेकिन फिर आपका बैटरी कैपेसिटी का इशू रहेगा, because UPS में 7 और 7.2 एम्पेयर आवर से ऊपर बैटरीज बहुत रेयरली मिलती है। हाँ, महँगे यूपीएस आते हैं मार्केट में, लेकिन फिर वो कमर्शियल ग्रेड यूपीएस हो गए। और मैक्सिमम जो वीए रेटिंग है मार्केट के अंदर वो 2000 तक हमारे को मिलती है, specifically in terms of UPS, consumer UPS की मैं बात कर रहा हूं। उससे ऊपर भी अगर आपका पावर कंजम्पशन है, फॉर एग्जांपल 1300 वॉट की पावर सप्लाई है, 1590 राइजन 9 आपने लगा रखा है, तो आपका पावर कंजम्पशन मॉनिटर मिला के 1500 वॉट तक का होगा, तो आपकी कैलकुलेशन 2500 वीए तक जाती है, जिसके अंदर यूपीएस ढूंढना बहुत मुश्किल है। फिर उसके अंदर इन्वर्टर ऑप्शंस आ जाते हैं। अब इन्वर्टर में क्या है ना, उसमें 3 kilo watt ampere, 5 kilo watt ampere के आराम से मिल जाते हैं, because उसमें बैटरी सेपरेट होती है और यूपीएस में बैटरी अंदर ही होती है, तो वहां पे थोड़े ऑप्शंस लिमिटेड हो जाते हैं। अब आपको समझ में आ गया होगा आपको यूपीएस कैसे सेलेक्ट करना है, आपके पास सिस्टम कैसा है, पावर ड्रॉ क्या होता है, और कम से कम 10 टू 20% का एक्स्ट्रा रूम लेके चलना है आपको जितना भी आपका पावर कंजम्पशन है, वरना ओवरलोड वाला इशू आ सकता है। और आपने टेस्टिंग में जो एक चीज नोटिस करी होगी, जो Battery Backup है वो अलग अलग यूपीएस का थोड़ा बहुत ऊपर नीचे है सेम सिनेरियोज में। क्यों? क्योंकि सिस्टम्स की पावर कंजम्पशन वेरी करती है। फॉर एग्जांपल अगर आप प्ले स्टेशन में गेम खेल रहे हो, गेम का कौन सा सीन चल रहा है, मेन्यू पे हो, या फिर ज्यादा पावर हंग्री सिनेरियो है, ये सेम गेमिंग पीसी पे भी अप्लाई होता है कि टोटल पावर ड्रॉ कितना और कितना फ्लक्चुएशन हो रहा है पीसी यूज करने में, तो इसलिए Battery Backup ऊपर नीचे हो जाता है। बाकी आपके जो भी थॉट्स आप कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हो। मैं इतना कोई साइंस वाला स्टूडेंट नहीं हूँ, मेरी फिजिक्स इतनी स्ट्रांग नहीं है, तो हो सकता है चीजें थोड़ी इधर उधर हो गई हो, उसके लिए माफी चाहूंगा। एंड इन सारे यूपीएस के लिंक्स भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ये जस्ट फॉर टेस्टिंग पर्पसेस थे, हो सकता है आपकी नीड के हिसाब से ठीक हो तो वहां से आप बाय कर सकते हो। बाकी लाइक मार सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए बाय।